बाहुवली के आनेके बाद परभास रात तो रात सबसे बने स्प्रेस्टार बन गए थे इसकी एक जलक पाने के लिए किसी मुवी की जानकारी के लिए लोग पागल के तरह इंदिचार करते थे लेकिन इसकी पिछली दो मुवी साहो और राधे सियाम के बुड़ी तरह से फ्लॉप होने के कारण परभास के थोरा हाइप कम हो गया है लेकिन इसकी आने वाली मुवी सलार जो कि इसके अस्टार्टम को वापस ला सकती है या नहीं या एक सदी के नहीं सुपरस्टार बना के छोड़ेगी आज उसी के बारे में बात करेंगे परभास की पिछली दो मुवी राधे सियाम और साहो खड़ाब डारेक्शन के मज़े से फ्लॉप होई थी लेकिन सलार के के केस में इसा कुछ भी नहीं है जो कि सलार के डायेक्टर परसांत नील है जो इससे पहले के जीएप और केड़एप टू बना चुकी है तो आप लोग जानते ही है केजिएप और केजिएप 2 कितनी बड़ी हीट मूवी हुई थी दोनों ही एक्षन मूवी थी और केजिएप और केजिएप 2 से ही लिंक है सलार और सलार की डारेक्टर और परसांद नील और केजिएप की डारेक्षन सेम है परभास तो हाँ ही सबसे बड़े सुपरस्टार उसको सिर्फ डायक्षन के जरूरत थी और डायक्षन में तो परसान निल मिल गही है तो रोका कंबिनेशन तो खतरनाक होने वाला ही है और सलार भी हमें बहावली के तरह दो पार्ट में नजर आएगी इसके लीड रोल में पर सलार में रोकी भाई का इंट्री हो गया केमियो का थोरा सा भी हो गया तो नहीं परट को सकती क्वे अब इस समय में सिर्फ परोकी भाई का क्रेज इतना ज़्यादा है इंडिया में आप इसका अंधाजां में लगा सकते है आप लोग बताईए अलार कितना कमा पाएगी